डिलीवरी का प्रोसीजर मतलब लॉन्ग टाइम तक चलेगा और दर्द तो बर्दाश्त करना ही पड़ेगा बहुत ज़्यादा। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं रेशु आज के इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स, आप सभी चाहते हैं कि आपकी normal delivery हो, लेकिन उसके लिए सबसे पहले जो बात जरूरी होती है cervix का दस सेंटीमीटर तक खुलना। अगर cervix आपका समय पर दस सेंटीमीटर तक खुल जाता है तो डिलीवरी आपकी जल्दी से जल्द हो जाती है। तो ऐसा क्या करें जिससे कि आपका जो cervix है वो समय पर खुल जाए, मतलब समय पर डायलेटेड होना शुरू हो जाए। तो आपको इस चीज़ में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपका cervix खुलेगा नहीं खुलेगा, क्योंकि उस टेंशन को दूर करने के लिए मैं हूं ना। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जो आपको नौवें महीने में सेवन करनी है और जिसकी वजह से आपके बच्चेदानी का मुंह समय पर जल्दी जल्दी खुलना शुरू हो जाएगा और normal delivery भी आपकी बहुत कम दर्द में होगी और जल्दी हो जाएगी। तो चलिए फिर विदाउट टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अरे भाई, इसी तरीके के वीडियो डेली डेली देखना चाहते हो ना फ्री में, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको कोई टैक्स नहीं देना, कोई पैसा पे नहीं करना है। ओके, बस आपको फ्री में डेली डेली इंफॉर्मेशन मिलती रहेंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट कर देते हैं आज का वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी का नौवां महीना बहुत ही ज़्यादा नाजुक होता है हर प्रेग्नेंट महिला के लिए, क्योंकि इस महीने आपका बेबी आपके पास आने वाला होता है। तो इस महीने आपके शरीर में काफ़ी सारे चेंजेस होते हैं। आपका बच्चा सर नीचे करता है, जो कि normal delivery के लिए ज़रूरी है। सबसे पहला प्रोसीजर यही होता है कि अगर आपके बच्चे ने सर नीचे कर लिया है तो काफ़ी हद तक normal delivery के चांसेस बढ़ जाते हैं। वहीं अगर नौवें महीने तक बच्चा सर नीचे नहीं करता है तो फिर सिजेरियन डिलीवरी के चांसेस बनते हैं। तो आपको जो मैं आज ये चीज़ें बताने वाली हूँ, ये बच्चे का सिर नीचे आने में तो हेल्प करेंगी ही, साथ में बच्चेदानी का मुंह खुलने में भी हेल्प करेंगी। लेकिन इनका सेवन आपको तभी करना है जब आपकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, डॉक्टर ने आपको हरी झंडी दे दी है कि हाँ सब कुछ नॉर्मल है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, तो फिर आप ये टिप्स फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशन है, आपको जैसे कि ज़्यादा खुजली की दिक्कत है, प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, ओवरी खुजली होती है, तो फिर आपको इन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। और अगर प्रेगनेंसी में किसी भी तरीके का कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर ने बेड रेस्ट बताया है, तो भी आपको इन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। लेकिन सब कुछ नॉर्मल है तो फिर शुरू हो जाइए। तो सबसे पहली चीज़ है अजवाइन के लड्डू।
जैसे कि फ्रेंड्स आपको पता ही है कि अजवाइन की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। अजवाइन का एक लड्डू सुबह खाली पेट डेली लेने से, वो भी गर्म दूध के साथ, इससे बच्चा अपना जल्द से जल्द सर नीचे तो कर ही लेता है, साथ में बच्चेदानी का मुंह खुलना भी जल्द से जल्द शुरू हो जाता है। साथ में अजवाइन आपके गर्भाशय की और पेल्विक एरिया की मसल्स को मजबूत बनाती है। आपकी डिलीवरी बहुत ही कम दर्द में और कम समय में होगी। तो मैं एक बार और रिपीट कर देती हूँ कि आपको डेली सुबह खाली पेट एक अजवाइन का लड्डू गर्म दूध के साथ लेना है। ये आपको डेली करना है जब आपका नौवां महीना लग जाता है। तो अगर बच्चे ने भी सर नीचे नहीं किया है ना तो वो भी कर लेगा। दूसरी चीज है तिल के लड्डू। तिल की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए प्रेगनेंसी के नौवें महीने में तिल के लड्डू खाने से गर्भ में बच्चे को normal delivery की पोजीशन में आने में तो हेल्प मिलती ही है, मतलब बच्चा अपना सर नीचे तो करता ही है, साथ में बच्चेदानी का मुंह खुलने में भी हेल्प होती है। इसीलिए आप घी में बने हुए तिल के लड्डू अपनी प्रेगनेंसी के नौवें महीने में खा सकते हैं। इससे normal delivery की संभावनाएं काफ़ी हद तक बढ़ जाती हैं। तीसरी चीज़ है गुनगुना पानी। आपको पता है फ्रेंड्स, आपके normal delivery में गुनगुना पानी बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है। लेकिन अगर आपको गुनगुना पानी नहीं पीना है, आप गुनगुना पानी नहीं पी सकते, आपको अच्छा नहीं लगता है, तो कम से कम ठंडा पानी भी आपको बिल्कुल नहीं पीना है। गुनगुना नहीं पीना है तो ठंडा भी नहीं पीना है, आपको नॉर्मल पानी पीना चाहिए। लेकिन अगर आप गुनगुना पानी पी सकती हैं तो आप गुनगुना पानी ही पिएं। दिन में कम से कम तीन से चार ग्लास आप गुनगुने पानी के पिएं। गुनगुना पानी पीने से मसल्स की टाइटनिंग कम होती है, मसल्स आपकी फ्लेक्सिबल बनती हैं। लेकिन अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो क्या होता है, मसल्स अकड़ जाती हैं, जिस वजह से आपको लेबर पेन तो बहुत ज़्यादा महसूस होगा ही, साथ में normal delivery का जो प्रोसीजर है उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। डिलीवरी का प्रोसीजर मतलब लॉन्ग टाइम तक चलेगा और दर्द तो बर्दाश्त करना ही पड़ेगा बहुत ज़्यादा। इसीलिए कोशिश करें अगर आप गुनगुना पानी नहीं पी सकती तो ठंडा पानी भी ना पिए, आप नॉर्मल वाटर पिए। इसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट चौथी चीज़ है खजूर और बादाम। आप प्रेगनेंसी के नौवें महीने में खजूर और बादाम का सेवन भी कर सकती हैं अपनी डिलीवरी को आसान बनाने के लिए। कैसे कि जैसे कि खजूर है तो आप उनको दूध में बॉईल करके पी सकती हैं। अगर आप खजूर नहीं खाना चाहती तो आप छुआरे उनकी जगह ले सकती हैं। छुआरे को आप ऐसे ही खा सकती हैं या पानी में भिगो के खा सकती हैं या फिर दूध में भिगो के भी आप खा सकती हैं। आपको चार से पाँच छुआरे ही डेली के खाने हैं, इससे ज़्यादा सेवन नहीं करना है। बात करें अगर बादाम की तो नौवें महीने में चार से पाँच बादाम आप डेली खाइए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन बादाम को आपको भिगो के नहीं खाना है। अभी तक आप भिगो के खाते आए थे लेकिन अब भिगो कर आपको नहीं खाना है। ऐसे ही सूखे बादाम आपको खाने हैं क्योंकि सूखे बादाम की जो तासीर होती है वो ज़्यादा गर्म होती है, इसीलिए आपको नौवें महीने में बिना भिगोए हुए बादाम खाने चाहिए। इसके बाद लास्ट और पांचवी चीज़ है आपको दूध में अदरक उबाल कर पीना चाहिए। दूध में जैसे कि अगर आपको अदरक पसंद नहीं है तो आप दूध में थोड़ी सी चाय पत्ती भी डाल सकती हैं और उसमें अच्छी तरीके से ज़्यादा अदरक उबाल के आपको पीना है। चाय जैसी बन जाएगी, उसको सिप सिप करके आपको पीना है, थोड़ा थोड़ा मात्रा में पीना है, घूंट घूंट करके पीना है। इससे भी मसल्स की जो टाइटनिंग होती है वो कम होती है, मसल्स फ्लेक्सिबल बनती हैं, उनमें लचीलापन आता है, जिससे कि normal delivery आसानी से होती है और कम दर्द होता है, डिलीवरी जल्दी हो जाती है। सो, अगर आपका भी नौवां महीना लग गया है तो आप इन चीज़ों का सेवन करना स्टार्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपके बच्चेदानी का मुंह तो समय पर खुले ही, साथ में अगर बच्चे ने भी अभी तक सिर नीचे नहीं किया है तो वो भी कर ले और जल्द से जल्द आपको लेबर पेन आए और आपकी normal delivery आसानी से हो जाए। मैं यही प्रे करूंगी भगवान जी से कि सभी महिलाओं की normal delivery सुरक्षित और आसान तरीके से हो जाए। आप सब अपना एक्सपीरियंस मुझे शेयर जरूर कीजिएगा कमेंट्स बॉक्स में। मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, इसी तरीके से मुस्कुराते रहें, देखते रहें Reshu's blog YouTube channel. परिवार को अपने खुश रखें और अपना बहुत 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 ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye, thank.